नमस्कार दोस्तों जय हिंद वंदे मात्रम एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब शेनल इक्जाम ट्रकी में दोस्तों Dear Special Education IDD के जितने भी हमारे स्टुडेंट फर्स्ट इयर के है आप सभी को पता है कि आपके पेपर में कम से कम साथ से आठ या नौ नमबर तक की आपकी क्या पूछी जाएगी आपकी फुल फॉर्म पूछी जाएगी तो वे सभी फुल फॉर्म जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके पेपर में आई हुई फुल फॉर्म यहाँ पर आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी सबसे पहला आपका GLAD जी एल एडी इसको में बोलते ग्रेड लेवल असिस्मेंट डिवाइस आप ऐसे भी लिख सकते हैं अगर आप मालिए इसको नहीं लिख पा रहे हैं या इसकी स्पेलिंग आपसे मिस्टेक हो रही है तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं ग्रेड लेवल असिस्मेंट डिवाइस इसके बाद में पी इपी आर यानि की साइको एजुकेशनल प्रोफाइल रिवाइजड इसके बाद में वेरी वेरी इंपोर्टेंट जितनी भी हैं आपकी जितनी भी फुल फुल फॉर्म यहां पर मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐस इन्टीव कम्मुनिकेशन आई एडियाल यानि की इंस्ट्यूमेंट एक्टिविटीज अव डेली लिविंग थी आर यानि की रीटिंग राइटिंग और अर्थमेर्टिक इसके बाद में और एंसी इयाई यानि की नेसरां काउंसिल आफ एजुकेशन रिशर्ट डेनवर मॉडल पी बी आई एस यानि की पॉजिटिव बिहेवरेल इंटर्वेंशन एंड सपोर्ट इसके बाद में इसके बाद में हम लोग बात कर लेते हैं टेक की जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रीटमेंट एंड एजुकेशन आफ और्टिस्टिक अंड रिलेटेड कम्म इसके बाद में आपका ABC बहुत इंपोर्टेंट एंटिसीडेंट बिहेवर कॉंसिक्वेंस CCE यानि की कॉंटिनिवस एंड कॉंप्रेंसिव इवेलवेशन और जितने भी हमारे भाई-बैन या पर पहली बार जुड़े हुए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए देश का नंबर वन चैनल आप सभी ने बनाया दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जितने भी वीडियो देखना है वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा SLT यानि की स्पेसिफिक लेर्निंग डिसबेल्टी यह आपको NRT और CRT यह आपको तीसरे थर्ड पे कहते हैं भया इसके बाद में DTLD यानि की Diagnostics Text of Learning Disability इसके बाद में PMR यानि की Profound Mentory Tradition इसके बाद में Basic MR यानि की Behavior Assessment Scale for Indian Children with Mentory Tradition दोस्तों अगर आपको Telegram Group जोईन करना है जिसका नाम है Exam Triggy for Special Education आप भया इसको जोईन कर सकते हैं लगबग अपना 16K का परिवार वहाँ पर आ प्रोग्रामिंग सिस्टम इसके बाद में आपका FACP यानि की Functional Assessment Checklist for Programming नेक्स्ट आपका अगर हम बात कर लें वेरी वेरी इंपोर्टेंट इसको लगा लीजिएगा INDT, AHD यानि की Incent Diagnostic Tool for Autism Spectrum Disorder इसके बाद में हम बात करते हैं AAMR यानि की American Association on Mental Irritation इसके बाद में हम लोग बात करते हैं ABC की यानि की Antecedent Behavior Consequency मैं आपको बता भी चुका था SQ यानि की Social Quotant आपसे पूछ सकता है IQ यानि की आपका Intelligence Question या Quotant इसके बहुत फर्मूला होता है MA यानि की Mental Age upon Chronological Age गुड़े में 100 मांसी कायो बटे में वास्तिव कायो गुड़े में 100 IQ यानि की बुद्धी लब्धी का फॉर्मूला इसके बाद में HTM की बात करते हैं Short Turn Memory, UR की बात करते हैं Unconditioned Response, MI की बात करते हैं Multiple Intelligence IQ भी मैंने आप पर दिया गया है Intelligence Cution, DHT यानि की Dyslexia Screen Test, ZPD यानि की Zone of Proximal Development, अपगार यानि की Appearance, Pulse, Genmic, Activity and Respiration, GLED आपको मैंने फिर से बात आ दिया MRI यानि की Magnetic Resource Imaging, IDD ये भी Full Farm आपसे पूछी आती है तो आपको होगे Intellectual and Developmental Disabilities, इसके बाद में ICD-10 यानि की International Classification of Disease, Tenth Revision, इसके बाद में ADHD यानि की Autism Spectrum Disorder, इसके बाद में SHS यानि की School Health Service, इसके बाद में very-very important लगाई ADHD यानि की Attention Deficit Hyperactivity Disorder, इसके बाद में बाद करते है SLD यानि की Specific Learning Disability, PDD यानि की Pervasive Developmental Disorder, टेलिग्राम गुप जोएन कर लीजेगा, NDD यानि की Neuro Developmental Disabilities, VAKT यानि की Visual Auditory Kinesthetic Tactile, बहुत important development VAKT, इसके बाद में आपका राश्च्री संस्तान, ISLRTC यानि की Indian Sign Language Research and Training Center, इसके बाद में NIMHR यानि की National Institute for Mental Health and Rehabilitation, SVNIRTAR यानि की Swami Vivekanal National Institute of Rehabilitation Training and Research, WHO यानि की World Health Organization, UNCRPD यानि की United Nations Convention on the Rights of Person with Disabilities, ICT, very very important information and communication technology आप से पूछा ही पूछा जाएगा, PBIS यानि की Positive Behavioral Intervention and Supports, EHDM Early Intervention Denver Model, CCE ये आपको बताया था, GLAD भी आपको बता चुका, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ, ये भी आपको बता चुका हूँ, ये भी आपको बता चुका, यानि की सारी आपकी Full Form जो थी, यहाँ पर मैं दुबारा से ये आपका छूट गया होगा, तो ये भी मैंन आपको मैंने यहाँ पर बता दी है, हाँ ये आपकी चूट रही होगी, English Language Development, ELD की जवाबती है, इसके बाद में ABC, ये सारी Full Forms जो हैं, हाँ ये आपकी चूटी, ये भी मैंने आपको बताई, तो दुबारा कॉपी हो गया, मुझे लग रहा भी है, तो जितने भी हमारे भा नेक्स वीडियो में बता दूँगा, कि भाया किस प्रकार से आपको कैसे कौन कौन सी चीज़े आपको पढ़नी है, ठीक है, तो मिलता हो दोस्तों नेक्स वीडियो में नई आनकारी के साथ में जितने भी हमारे भाई-भाईनिया आपर जुड़े हुए हैं, सभी एक बार वीडियो को अपने सभी मित्रों के पास शेर कर दीजिए, और हमारे चैनल पर अगर आप पहली बार हैं, तो टेलिग्राम ग्रूप को भी जॉइन कर लीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलिएगा, इस्पेसल एजुकेशन से संबंदि सभी मात्वपूर जानकारिया, आपको आपका एक्जाम ट्रिगी परिवार देता रहता है, और समय समय पर देता रहता है, तो ऑटेंटिक न्यूज के लिए जॉइन कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने चैनल एक्जाम ट्रिगी बो, मिलता हूं जोस्तों, नेक्स्ट वीडिय में धन्यवाद